हेलो फ्रेंड्स, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Lectures में हार्दिक स्वागत है। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज से हम कक्षा 10 हिंदी विषय की स्पर्श भाग 2 की काव्य खंड के प्रथम अध्याय साखी के अभ्यास प्रश्नों के उत्तर जानने की कोशिश करेंगे। हमने आपकी कक्षा 10 हिंदी विषय के क्षितिज और कृतिका के अभ्यास प्रश्न बहुत अच्छे से सॉल्व करा रखे हैं। वो सब क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। आज से हम आपकी स्पर्श विषय के अभ्यास प्रश्न उत्तर की क्लास शुरू कर रहे हैं और उसी कड़ी में आज हम अध्याय 1 साखी के अभ्यास प्रश्नों के उत्तर को जानेंगे। तो चलिए क्लास हम शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न आपके सामने दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, मीठी वाणी बोलने से औरों को सुख और अपने तन को शीतलता कैसे प्राप्त होती है? मीठी वाणी बोलने से औरों का मतलब है दूसरों को, ठीक है, दूसरों को सुख और अपने तन, तन का मतलब क्या होता है? शरीर को शीतलता, शीतलता का मतलब है एक प्रकार की ठंडक, ठीक है, कैसे प्राप्त होती है ये हमें बताना है। तो इसका उत्तर क्या होगा? मीठी वाणी बोलने से औरों को सुख और अपने तन को क्या प्राप्त होती है? शीतलता प्राप्त होती है, क्योंकि मीठी वाणी बोलने से मन का अहंकार क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। यह हमारे तन को भी शीतलता प्रदान करता है तथा सामने सुनने वाले को भी सुख की और प्रसन्नता की क्या कराता है? अनुभूति कराता है। इस वजह से सदा दूसरों को सुख पहुंचाने वाली वो अपने को भी शीतलता प्रदान करने वाली मीठी वाणी ही क्या करनी चाहिए? बोलनी चाहिए, जो अपने तन को शीतलता प्रदान करने के साथ साथ सामने वालों को भी सुख और प्रसन्नता की अनुभूति कराती हो, ऐसी वाणी ही हमें हमेशा बोलनी चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या 2 दिया गया है, दीपक दिखाई देने पर अंधियारा मतलब अंधेरा कैसे मिट जाता है? साखी के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए। प्रश्न क्या कह रहा है कि दीपक दिखाई देने पर अंधियारा मतलब अंधेरा कैसे मिट जाता है या नष्ट हो जाता है, यह हमें इस साखी के यानी जो आपका ये अध्याय दिया गया है साखी, इसके संदर्भ में स्पष्ट करना है। तो उत्तर क्या होगा? दीपक में एक प्रकाश पुंज होता है। क्या होता है? प्रकाश पुंज का मतलब प्रकाश की एक लो होती है जिसके प्रभाव के कारण अंधकार क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है।
इसी प्रकार मन में ज्ञान रूपी दीपक का प्रकाश फैलते ही मन में छाया, भ्रम, संदेह और भय रूपी अंधकार क्या हो जाते हैं? समाप्त हो जाते हैं। जिस प्रकार एक दीपक के जलने से अंधेरा या नष्ट हो जाता है, तो उसी प्रकार हमारे मन के अंदर ज्ञान रूपी दीपक के प्रकाश फैलाते ही यानी उसके जलते ही मन के अंदर छाया, भ्रम, संदेह, भय रूपी अंधकार ये सारे ही समाप्त हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या तीन, ईश्वर कण कण में व्याप्त है पर हम उसे क्यों नहीं देख पाते? प्रश्न क्या कह रहा है कि ईश्वर है, कबीर के अनुसार ईश्वर कण कण के अंदर व्याप्त है, तो फिर हम उसे देख क्यों नहीं पाते? इस अध्याय के आधार पर आपको बताना है। तो कबीर जी के अनुसार ईश्वर कण कण के अंदर क्या है? व्याप्त है, और कण कण ही क्या है? ईश्वर है। ईश्वर की चेतना से ही यह संसार क्या होता है? दिखाई देता है। चारों ओर ईश्वरीय चेतना के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है, लेकिन यह सब कुछ हम इन अपनी भौतिक आंखों से नहीं देख सकते। जब तक ईश्वर की कृपा से हमें दिव्य चक्षु यानी आंखें नहीं मिलती, तब तक हम कण कण में ईश्वर के वास को नहीं देख सकते। वास का मतलब है वही निवास, और न ही ईश्वर को क्या कर सकते हैं? अनुभव या महसूस कर सकते हैं। यानी कबीरदास जी कह रहे हैं कि ईश्वर कण कण में व्याप्त है और कण कण ही क्या है? ईश्वर है। और ईश्वर की चेतना से ही यह संसार चलता है या दिखाई देता है, लेकिन ये हमें तब तक दिखाई नहीं दे सकते जब तक ईश्वर की कृपा से हमें वो दिव्य आंखें प्राप्त नहीं हो जाती। ठीक है, और जब हमें ये दिव्य आंखें प्राप्त हो जाएगी ईश्वर की कृपा से, तो ही हम कण कण में ईश्वर के वास को देख सकते हैं और उसके अनुभव को महसूस कर सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या चार, संसार में सुखी व्यक्ति कौन है और दुखी कौन है? यहाँ सोना और जागना किसके प्रतीक है और इसका प्रयोग यहाँ पर क्यों किया गया है, स्पष्ट कीजिए। यानी दो प्रश्न है इसमें। पहला प्रश्न है कि संसार में सुखी व्यक्ति कौन है और दुखी कौन है। दूसरा प्रश्न है कि इस अध्याय के अंदर सोना और जागना ये दो शब्द किसके प्रतीक है और इसका प्रयोग यहाँ पर क्यों किया गया है, हमें इसको स्पष्ट करना है। ठीक है, तो देखें, संसार में यानी कबीरदास जी के अनुसार या इस अध्याय के अनुसार संसार में वह व्यक्ति सुखी है जो प्रभु प्राप्ति के लिए प्रयास से दूर रहकर सांसारिक विषयों में डूबकर क्या करता है, आनंद पूर्वक सोता है। संसार में वह व्यक्ति सुखी है जो प्रभु प्राप्ति के लिए किए गए प्रयासों से दूर रहकर इस सांसारिक जीवन में रहकर या डूबकर आनंद पूर्वक सोता है। इसके विपरीत वह व्यक्ति जो प्रभु को पाने के लिए तड़प रहा है, उनके वियोग से दुखी है, वही क्या कर रहा है, वही जाग रहा है।
ठीक है, यानी वह व्यक्ति दुखी है जो प्रभु को पाने के लिए तड़प रहा है, उनके वियोग से दुखी है और वही जाग रहा है। और यहां पर जो सोना शब्द है उसका प्रयोग प्रभु प्राप्ति के प्रयासों से विमुख होने, जबकि जागना प्रभु प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों का प्रतीक है। सोना किसके है? सोना बता रहा है प्रभु प्राप्ति के प्रयासों से विमुख होना, यानी उनसे कोई लेन देना नहीं है, वो अपने सांसारिक जीवन में खुश है। और जागना प्रभु प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयासों का प्रतीक है, जो व्यक्ति प्रभु की प्राप्ति के लिए अपने प्रयास कर रहा है। इसका प्रयोग मानव जीवन में सांसारिक विषय वासनाओं से दूर रहने तथा सचेत रहने के लिए किया गया है। यानी यहां पर इन दोनों शब्दों का प्रयोग मानव जीवन में सांसारिक विषय वासनाओं से दूर रहने तथा सचेत करने के मकसद से किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या पांच, अपने स्वभाव को निर्मल रखने के लिए कबीर ने क्या उपाय सुझाए हैं? अपने स्वभाव को निर्मल, शांत, स्वच्छ रखने के लिए कबीरदास जी ने क्या उपाय सुझाए हैं वो हमें बताने हैं। तो अपने स्वभाव को निर्मल रखने के लिए कबीर ने निंदक को अपने निकट रखने का सुझाव दिया है। निंदक का मतलब जो निंदा करने वाला है, निंदा करने वाला, क्योंकि वही हमारा सबसे बड़ा क्या है, हितैषी है। हितैषी का मतलब मित्र है। अन्यथा झूठी प्रशंसा करके अपना स्वार्थ सिद्ध करने वाले तो अनेकों मिल जाते हैं। कबीरदास जी क्या कह रहे हैं कि अपने स्वभाव को निर्मल रखने के लिए हमेशा एक निंदक को अपने पास में रखना चाहिए, क्योंकि वही हमारा सबसे बड़ा मित्र है, हितैषी है। क्योंकि झूठी प्रशंसा करने वाले जो लोग हैं वो स्वार्थी होते हैं और अपना स्वार्थ सिद्ध करने वाले हमें बहुत मिल जाते हैं और जैसे ही अपना स्वार्थ पूरा हो जाता है वो हमें से दूर हो जाते हैं। निंदक यानी जो निंदा करने वाला है वो बुराइयों को दूर कर सद्गुणों को अपनाने में सहायक सिद्ध होता है, क्योंकि जो निंदा करने वाला व्यक्ति है वो हमारी बुराइयों की निंदा करेगा, जिसकी वजह से हमारी बुराइयों का पता लगेगा और हम अपनी बुराइयों को सुधार कर क्या करेंगे, सद्गुणों को प्राप्त कर सकेंगे। निंदक की आलोचना को सुनकर आत्मनिरीक्षण करके शुद्ध और निर्मल आचरण करने में क्या मिलती है, सहायता मिलती है। कबीरदास जी कह रहे हैं कि उस निंदक के द्वारा की गई आलोचना को सुनकर हम अपना आत्मनिरीक्षण कर पाएंगे और उस हमारी जो गलतियां, जो कमियां, जो बुराइयां हैं उन्हें शुद्ध और निर्मल आचरण शुद्ध करके हम अपने आचरण को निर्मल बनाने में क्या मिलेगी, हमें वहां से सहायता प्राप्त होगी। अगला प्रश्न, एके अक्षर पीव का पढ़े सो पंडित होए, इस पंक्ति द्वारा कवि क्या कहना चाहता है? तो इस पंक्ति के माध्यम से कवि कहना चाहते हैं कि संसार में पीव अर्थात ब्रह्म क्या है, ब्रह्म ही सत्य है। उसे पढ़े या जाने बिना कोई भी पंडित कभी भी ज्ञानी नहीं बन सकता है। यानी संसार के अंदर पीव यानी ब्रह्म, ब्रह्म मतलब ईश्वर ही सत्य है और उसे पढ़े या जाने बिना कोई भी पंडित या ज्ञानी नहीं बन सकता है। आगे, कबीर की उद्धत साखियों की भाषा की विशेषता स्पष्ट कीजिए। यानी कबीर ने इस अध्याय में जिन साखियों की व्याख्या या हमारे सामने जो साखियां प्रस्तुत की है उनकी भाषा की विशेषता हमें बतानी है। तो कबीर की साखियों की भाषा की विशेषता है कि यह जन भाषा है, यानी लोगों के अंदर जिस तरह की भाषा यूज की जाती है उसी जन भाषा का कबीरदास जी ने यहाँ पर साखियों के रूप में उपयोग किया है। उन्होंने जन चेतना और जन भावनाओं को अपनी सदुगड़ी भाषा के द्वारा साखियों के माध्यम से जन जन तक पहुंचाया है। इसीलिए डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसकी भाषा को भावानुरूपिणी माना है, यानी भाव के अनुरूप माना है। अपनी चमत्कारिक भाषा के कारण आज भी उनके दोहे लोगों की जुबान पर रटे पड़े हैं। यानी उनकी जो भाषा है बिल्कुल सरल है और जन भाषा है। जिस तरह लोग अपने साधारण बोलचाल में भाषा का उपयोग करते हैं, जिस भावानुरूप यानी भाव के अनुसार जिस भाषा का लोग उपयोग करते हैं उसी भाषा का कबीरदास जी ने अपने साखियों के अंदर उपयोग किया है। और इसकी इस चमत्कारिक और इस सरल भाषा के कारण ही आज भी कबीरदास जी के दोहे लोगों की जुबान पर रटे पड़े हैं। ठीक है, आगे निम्नलिखित का भाव स्पष्ट कीजिए। पहला प्रश्न है, बिरह भुवंगम तन बसे मंत्र न लागे कोई। तो इस पंक्ति का जो भाव है वो है कि विरह, विरह का मतलब क्या होता है? जुदाई, पृथकता या अलगाव। एक सर्प के समान है, सर्प मतलब सांप के समान है, जो शरीर में बसता है और शरीर का क्या करता है? क्षय करता है, नाश करता है। इस विरह रूपी सर्प पर किसी भी मंत्र का प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि यह विरह ईश्वर को न पाने के कारण सताती है। जब अपने प्रिय ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है तो यह विरह रूपी सर्प क्या हो जाता है? शांत हो जाता है, समाप्त हो जाता है। अर्थात ईश्वर की प्राप्ति ही क्या है? इसका स्थायी समाधान है। जब तक ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो जाती तब यह विरह, ठीक है, जो जुदाई है ईश्वर से, वो एक सर्प के समान हमेशा हमें डसती रहती है, हमारे मन को व्यथित करती रहती है। और जब ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है तो यह विरह रूपी जो सर्प या सांप है वो शांत हो जाता है, समाप्त हो जाता है और मैं जीवन की समस्त आनंद अनुभूति प्राप्त होने शुरू हो जाती है। आगे, कस्तूरी कुंडली बसे मर्ग ढूंढे मन बाही। इस पंक्ति का भाव यह है कि भगवान हमारे शरीर के अंदर ही वास करते हैं। जैसे हिरण की नाभि में कस्तूरी होती है, परंतु उसकी खुशबू से प्रभावित होकर हिरण उसे चारों ओर ढूंढता फिरता है। ठीक उसी प्रकार से मनुष्य ईश्वर को विभिन्न स्थलों पर तथा अनेक धार्मिक क्रियाओं के द्वारा प्राप्त करने का प्रयास करता है, परंतु ईश्वर तीर्थों, जंगलों आदि में भटकने से प्राप्त नहीं होते हैं। वे तो अपने अंतःकरण में जागने से ही क्या होते हैं, मिलते हैं या प्राप्त होते हैं।
ठीक है, जिस तरह हिरण उसकी नाभि में स्थित कस्तूरी की खुशबू से प्रभावित होकर उसे चारों जगह ढूंढता है, लेकिन कस्तूरी तो उसकी नाभि में ही मौजूद होती है। ठीक उसी तरह मनुष्य भी ईश्वर को विभिन्न स्थलों, धार्मिक ग्रंथों, धार्मिक स्थलों, जगह जगह पूजा पाठ करके अलग अलग प्रयास करता है ईश्वर की प्राप्ति के, लेकिन ऐसा करने से ईश्वर प्राप्त नहीं होने वाले, वे केवल अपने अंतःकरण, अंतरात्मा में जागने से ही प्राप्त हो सकते हैं। अगला, जब न, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है तो मैं नहीं। इसका भाव है कि जब तक मनुष्य के भीतर क्या था, अहम यानी अहंकार की भावना अथवा अंधकार विद्यमान रहता है, तब तक उसे कभी भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती है। अहम के मिटते ही ईश्वर की प्राप्ति हो जाती है, क्योंकि अहम और ईश्वर दोनों एक ही स्थान पर कभी भी नहीं रह सकते। ईश्वर को पाने के लिए उनके प्रति पूर्ण रूप से समर्पण होना आवश्यक है। और जब तक इंसान के अंदर अहम, अहंकार की भावना रहेगी, स्वार्थ की भावना रहेगी, तब तक कभी भी उसे ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती है। अगला, पोथी पढ़ी बड़ी जग मुआ, पंडित भया न कोई। इसका अर्थ यह है कि पोथियां और वेद पुराण पढ़ पढ़कर संसार थक गया, लेकिन आज तक कोई भी पंडित यानी ज्ञानी नहीं बन सका। अर्थात ईश्वर के प्रेम के बिना, उसकी कृपा के बिना कोई भी पंडित नहीं बन सकता यानी ज्ञानी नहीं बन सकता, तत्व ज्ञान की प्राप्ति नहीं कर सकता है। कबीरदास जी कह रहे हैं कि लोग बड़े बड़े ग्रंथ, वेद, पुराण, पोथियां पढ़ पढ़ के मर गए, लेकिन थक उन्हें कभी भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं हुई, क्योंकि जब तक ईश्वर का प्रेम उन पर नहीं बनेगा, ईश्वर की कृपा उन तक नहीं होगी उन पर, तब तक कोई भी व्यक्ति ज्ञानी या पंडित नहीं हो सकता है, भले वो कितनी ही किताबें, ग्रंथ, वेद, पुराण पढ़ ले। अगला, भाषा अध्ययन। पाठ में आए निम्नलिखित शब्दों के प्रचलित रूप उदाहरण के अनुसार लिखिए। जीवे का मतलब जीना, इसी तरह जीवे का मतलब जीना, औरन का मतलब औरों को, माही का मतलब भीतर, देखा का मतलब देखा, भुवंग का मतलब सांप, फिर नेड़े का मतलब निकट, आंगनी का मतलब यहां पर थोड़ा प्रिंट नहीं हुआ है, आंगनी का मतलब किससे है, आंगन से, ठीक है। साबुन का मतलब साबुन से, मुआ का मतलब मरा से, पीव का मतलब प्रेम से, जालो का मतलब जलाव से, तास का मतलब उससे। तो यहां पर जो शब्द दिए गए हैं उनका व्यवहारिक या जो प्रचलित रूप में जो अर्थ होता है वो ये होता है, ये आपको बताना था। आगे योग्यता विस्तार। कस्तूरी के विषय में जानकारी प्राप्त कीजिए कि कस्तूरी क्या होती है। तो मृग यानी हिरणों की एक प्रजाति होती है कस्तूरी मृग, और ऐसा माना जाता है कि इन प्रजाति के मृगों की नाभि में क्या होती है, कस्तूरी होती है, जो निरंतर अपनी महक या सुगंध बिखेरती रहती है। और इस कस्तूरी के बारे में खुद मृग यानी हिरण को कुछ भी पता नहीं होता, और वे इस महकदार वस्तु को खोजते हुए यहां वहां क्या रहते हैं, घूमते रहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हमने आपके अध्याय एक साखी के जितने भी अभ्यास के प्रश्न थे उन सभी अभ्यास प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे।
तो यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो फिर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर ले, जहां पर आपको सभी प्रकार के नोट्स और जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।